उत्तर प्रदेश में सरकारी सिच्छक बनने की लिए एक कतार जो थी न वो दिन प्रद दिन लंबी होती जा रही है और इस लंबी होती कतार में जो कलके ही होने वाले सिच्छकों सिच्छकाया थी वो और साथग्रस होते जा रहे हैं उनकी जो पढ़िने की जुनून थी, उनका जो हौसला था, वो दिन प्रत दिन तोटता जारी आज हम एक ऐसे कलके सिच्छक की बात करने जारें जिनका नाम, कलपली की नाम पंकज है मतलब हम उत्तर प्रदेश में सरकारी सिच्छक सिच्छका बनने वाली उस पंकच की बात कर रहे हैं जो अपने घर से दूर इस उमीद के साथ अपना परस्चल पूरा करने के बाद त्यारी कर रहे थे कि वो कल को सरकारी सिच्छक बनने जा रहे हैं और अपने उमीदों को और अपने माबाप के शपनों को पूरा करेंगे लेकिन कहीं ने कहीं उस बार उनके उमीदों को एक नई उडान नहीं मिल पाईगी उनके उमीदों को नए पंक नहीं लग पाए इसका कारण इस बार पंकच नहीं थे इस बार उनकी मेहनत में कम ही नहीं थी इस बार उनकी होसले में कम ही नहीं थी इस बार उनके माबाप के जो मोटिविशन था उसमें कम ही नहीं थी इस बार उन्हें उमीद थी उत्तरपदेश में जल्दी से एक सरकारी से चक भरती परिच्छा होगी और वो एक सरकारी सिच्छक बनकर अपने परिवार का, अपने माबाप का, अपने समाज का, सब का नाम रुशन करेंगे और खुद मनिश सरकार के साथ कदम से कदम मिलाकर बदलते भारत की तश्वीर में अपना प्रमो की उतान देंगे लेकिन उनके सपनों में लगाता ग्रहन लगता चला के और जब ग्रहन लगना शुरू हुआ तैसे तमाम उत्तरपरदिश में लाखो पंकज हैं जो भरते का देजार कर रहा है जिन इस भात का अब भरोशा भी नहीं रहा गया कि क्या उत्तरपरदिश में कोई भरती आएगी उन सभी पंकज अब घर पर बैढ़ कर अब ये सोच रहे हैं कि अपने परिवार को हम क्या जबाब देंगे हम उस समाज से क्या कहेंगे जिन्होंने हम एक सिच्चक कर रूप में सोचा था हम एक सिच्चक कर रूप में देखा था उन्होंने दोवर्ष का अपना परसिचन पूरा किया और कई बार टेट और सीटेड ये सी प्रिच्छाओं को उत्रण किया अब जब उनके होसले पस्त हो गए वो मैदान में हारा हुआ एक घायल सिपाई की तरह यह मैशूस कर रहे हैं कि अब हमारी हार निकट है लेकिन आज मैं दुर्गेश उन सभी पंकश को एक बात यह कहना चाहूंगा रात कितनी भी घनी क्यों हो रात कितनी भी घनी अधेरी क्यों नहो लेकिन जब सूरत शुबा का निकलता है शारे अधिकार को खतम गर देता है जब इंतजार रुपी रात की घड़ी पहर अपना समय बदलती है तो फिर से एक बार आपके सफलता का सूरत चंगेगा सारी अंधेरे दूर हो जाएंगे और आपका जीवन फिर से सब में हो जाएगा कितनी भी घनी रात क्यों नहों एक दिन सफलता का सूरज चरो निकलेगा आप भी खुद पर वरुसा रखे अगर आज आप तुटकर बैढ़ गए तो कल बाते अपने मन में समझेगा ध्यान स जिस बात को समझेगा जैसे आज पंकच पढ़ रहा है पूरी सिलबस को नहीं पढ़ लिया पूरी पैटरन को त्यार कर लिया अचानक उनको यह लग रहा है आप मैं नहीं पढ़ूंगा क्योंकि भरती नहीं आ रही मेरा पढ़्णय कमन नहीं हो तो आज उन्होंने पढ़ पढ़ रहा है तो इन दोनों पंकच के बीच में बड़ा डिफरेंश होगा एक वह है कि जब हम पढ़ना छोड़ देते हैं तो पिछले तीन साल की जो हमारी पढ़ाई होती है वो धीरे-धीरे खतम होते चलिया आती है लेकिन जब दोबारा हम आज के च्छा महीने के बाद सुलू करेंगे इस बार सुरुवात शिखर से नहीं इस बार सुरुवात फिर से जीरोश होगी योगी च्छा महीने के गया के बाद हम पिछना जो था वो तो भूल गये और जो नया अरजन करना था वो भी मेरा छोड़ गया लेकिन एक तरफ जो दूसरा पंकस था जो आध देशरी उस पंकच की होती है जिसने अपना बहतर दिया है जिसने अपना बैस्ट दिया है जितने नित्प्रद दीन अपना एक एक करके कदब जो और दुनिया में अगर तिहास की बात करें इतिहास हमेशा नहीं कर लिखा जाता है जो संगहर्स करके लिखरते हैं बिना पहेनद, वो हमारे जजबे, वो हमारे जुनून से ही बना है. जब आप खुद तूड जाएंगे, तो बताईए, आपके संहरस के कहानी किसे बताई जाएगे? आप उन कैरों मेंसे होंगे, जिनकी कोई कहानी नहीं होगी. जिनका कोई इतिहास नहीं होगा, और आप खुद का प्राइदिहास बनाएंगे जिसकी कोई पढ़ेने वार अभी भी समय इस बात को ठान कर रखिएगा जब तक सफलता नहीं मिलेगी जब तक अंतिम रूप से चैन नहीं होगा तब तक हम आप उत्तर प्रदेश के लाखों पंकर अपना बेश्ट देना बंद ना करें क्योंकि जिस समय आप परिष्छाल से बाहर निकलेंगे यह समाज यह परिवार आपको दो दिश्ट कोण से दिखेगा शफल या आसफल उस समय अगर आप आशफल होते हैं तो इस समाज को यह कत्ताई नहीं सुनने में आएगा कि पेपर कठिन था गड़ित कठिन आई थी अर आपको नेतागरी करने का समय मिल गया उसमें समय नहीं मिल पाया सवज़ाश मेरा नहीं हो पाया समय नहीं मिल पाया कौपी चिन गई थी जल्दभाजी में दिमाग डिश्टर हो गया रेश्टेशन नमबर गलत हो गया चार कोश्चन के गोले गलत हो गया यह सारे जो जवा प्रति भरते का तीजार करते रहा जाएंगे और अग्ली बाद जो और पंक जाएंगे न तो आपसे भी मिधावी होँगे, आपसे भी पढ़ लिखे बहुता है। जा सकती है खुद को इस बात के लिए सजो के रखिए कि आप परिच्छा हल से आने के बाद अपने परिवार का जबाब अपने खुद का जबाब आपकी शफलता होगी क्या इस बात के आप गरिंदी लेते हैं कि अगर आपके लिए भरती कल आ जाए तो आठ लाग बंदों मे सज़ें कि आपका सलिक्साभ हो सकता है हम प्रते उन पंकश से पूछ रहे हैं जो एक सरकारी सिच्छक बनने का शपना सजोएं हैं वे तमाम भावी सिच्छक उशिचकाओं से मेरा शवाल है क्या कल को सिच्छक भरती आती है तो क्या आपका अच्छैन होगा कि इस बात कि या बैरिंटी लेते हैं बस ऐसा नहीं मेरा कोई ऐसा दिश्ट को नहीं आपको डिमोटिवेट नहीं का नबस एक छोड़ा सवाल है यूँकि एक यह भी सच्चा ही है कि जब यूपिटेट या सीटेट जहां क्वालिफाई होता है 90 नंबर पास होता है बैसे नंबर पास होता वहाँ पर 20-25 परशेंट लोग केवल पास होता है मतलब जहां पर क्वालिफाई मार्क है वहाँ पर भी लगबग 80 परशेंट लोग फेल हो जाते हैं मेरी बात को समझेगा इस उत्तर पदेश कोनी भाविश उच्चिकर में बात कर रहा हूं जिन्होंने दो बर्स का पोजि से भी केवल 37 परसेंट पास होते हैं 63 परसेंट नहीं पास होता है मतलब आपके लडाई उन 63 परसेंट से नहीं है आपके लडाई उन 70 परसेंट से है आपके लडाई उन 20 परसेंट से है जो सिटके वास्तविक दाविदार है कि इस बार से चकभरती परिच्छा हो या केवि कि बूल 90 और 82 नहीं लाने हैं क्यों 95 पंचान और 97 अंक नहीं लाने हैं। इस बार आपको उनसे लड़ना है। इस बार लडाई उनकी अकाद्मी मेरिट है। इस बार लडाई उनसे सुपर टेट सुच्चकबरती परिच्छा की मेरिट से वहुआ। और इस मेरिट का जबाब आपकी प्रतेइक प्रश्ण के सही उत्तर के, आपकी प्रतेइक प्रश्ण के सही मुल्यांकन सही शंभव है। इसलिए अगर आपने आज खुद को नहीं बाद कर रखा, तो फिर उनको उन अपने युद्ध भूमी में उने कैसे पराजित करेंगे। इसलिए खुद को समीटिए और आज से खुद में अप्रण लीजिए कि तब तक अब नहीं टूटेंगे, जब तक सफल नहीं होंगे। जब आप सफल हो जाते हैं, तो लोग ये कत्ता ही नहीं पूछेंगे, कि आपने कितना देर पढ़ा था। लेकिन जरूर पूछेंगे, बेटा अपने बिटिया को पढ़ाना है, अपने बेटों को पढ़ाना है, अपने भाई को अपने भावी को पढ़ाना है, खुद पढ थिए उनके पास टाइम मैनेजमेंट उनके बात कुद को जोड करकरने की केवल थाकत होती है इसके अलावा सफल में किसी अलब प्रकार से नहीं होते है उनके दो वाज होते है उनके गड़ी में起 Dani उनके सामने वही प्रशन होते जवाप के ओ pos Remove दुर गशेत के लाश देललेट, बिटीशी, बीएट के उन तमाम भावी सिच्चा को सिच्चकाओं के लिए था जो आज भरती के आश में खोच से तूटे जा रहे एक दिन भरती का सूरज निकलेगा और आपके सारे कश्ट को दूर कर जाएगा लेकिन अगर आज आपने खुद को नहीं समेटा तो अगर, मगर, लेकिन बहुत सारे शवाला के लिए छोड़ जाएगा जाने जाने वगर किसी बात से आपको प्रत्यश्य पत्यश्य रुप से मेरी बात का ठेस पहुच्छ वोत में तुरगेज जैस्वाल स्हिद अच्छमा चाहता हूँ लेकिन मैं फिर से आपका भाई, आपका मित्र, आपका परिवार खिस्चा होने के नाते मैं हमेशा अखि लगते हैं खेत में गदे और बैल अच्छे लगते हैं और आपका जबाब हमेशा सेलेक्शन से ही होगा आप शबीका बहुत धन्यवाद वीडियो को शेयर करिएगा चनल पर नए हैं तो लाइक करिएगा सब्सक्राइब करिएगा जहां भी कोई भी जुरुत पड़े मैं हमे सब्सक्राइब कर पड़ते रहेगा यकीन मानिये हम आपको सब्सक्राइब उस धलीज तक जरूर ले जाएंगे जहां पर आपका सपना और आपके माबाप का सपना आपके परिवार का सपना है खुद से कभी मत हारिएगा क्योंकि लोग ने आपने देखा है किसी भी भवन लिए को बनन गिराने में चाहिए बोलाने में सालो लग जाते हैं और आप यहां तक पहुंचाने में आप अपने खुद को सालो लगा दियो लेकिन अगर आज कुछ समय के लिए अब बचली तो यहां का परिवार आपका सपना कि से कंडों में दिखर जैगा औरा आपका सफलता आप खुद हैं भरुष के लिए हमेशा सकारात्म कराना है हमेशा आपको उर्जावान रहना है और किसी के सामने चुकना नहीं है चाहे वो समय हो चाहे परसिती हो चाहे वो संगर्ष हो मानि सरकार पर भरुशा रखे अगामी चुनाओं से पहले आपको भरती देखने को मिलेगी और जब मैं भरती देखने की बात करता तो बहुत सवरी वां कमेंट करते हैं कि भरती नहीं आएगे तो क्या होगा आपकी कहने से भरती आजाएगी जी हाँ मेरी कहने से भरती नहीं आएगी लेकिन एक कोरी सच्चा यह है कि इस समाज में दो तरह के लोग है शफल और अशफल लोगी संख्या हमेशा कम रहती है अपने गाउं में देख लिए अगर गाउं में आपके 500 आबादी होगी तो 10-20 लोग ही होंगे जो सरकारी नौकरी करते होंगे बाकी क्योंकि हमारे समाज शरकारी नौकरी पेशा को ही सफल मानता है तो अगर उस दिश्टिकूर्स अगर हम देखें और आप देखें तो हमें आर आपको यह भरोशा होता है कि कही निकही वास्तों में मेहनत में कम है हम उसमें कुछ ऐसे हैं जो केवल क्वालिफाई अंग भी नहीं पार कर पाएंगे कुछ ऐसे भी हैं जो उस अंग क्वालिफाईंग से काफी उचाई तक जाएंगे और हमारी लड़ाई उनसे है जो क्वालिफाई अंग से काफी उचाई पर जाएंगे काफी उपर तक जो आपको देखने का जो नजरिया है वह आपकी प्रती नहीं आने वाले उन तमाम प्रिणियों के लिए होगा एक कहीं न कहीं पत्थल की वो लकीर होगी कि फलाने की बिटिया फलाने की बिटवा दो साल से तीन साल से चार साल से पढ़ रहा है तैयरी कर रहा है उसका कुछ नहीं हुआ तुम्हें किस से बिटीशी करा है जाने दो तुम घर का काम गाडी बनाना सेख लो, इस दिश्ट को बदलना है, मेरा देस्ट बदल रहा है, हम सब को बदलना होगा हमारी सोच को बदलना होगा, कि हम और आप कल के भरत के वह नियोरमाता है, जिनसे हम इस तुनिया के सामनेzentे भरत को फिर शे मिषव गुरू बनाना है आप शरीका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो को शेयर करिएगा, निरास मत हुईएगा, योकि आपकी एक छोटी से आसा के किरण इसी जीत की बिवलवाया देगी, और हमें साथ एक अच्छा खिलाड़ी वही है जो निरंतर अभ्यास करता हो, चाया वो अलंप्रिका खिला प्रदर्शन में कोई कमी होगी, मुझे टीम से बाहर कर दिया जाएगा, यहां आपके शफलता से इसका सीधा मतलब है, कर आपके भ्यास में जरा से कमी रह जाएगी, तो आप अपने टुन्नामेंट रूपी सफलता से बाहर जाएगे, मैं चाहूंगा, आप शफल हो, आप आपके अंदर हो काविलियत है, आपके अंदर जिनून है, आपके अंदर हो चमता है, आप करके दिखाएगे, मुझे आप सभी पंकच पर वरोशा है, मुझे आप सभी कल के सिक्ष को वरोशा है, फिर से आप सभी का भात वीडियो को शेयर करिएगा, गर इस वीडियो को फ रहेगी पूठी आपकोभी देश्च निर्माता वनना है इस देश की नियूत मजबूत करने वाला प्रभ वनना titled ज़िसका कॉप आपका खोदका सपना है जय हिंद जय भाग़ क्या आप भी सरकारी शिक्षक बनने की तयारी कर रहे हैं? क्या आप भी अब की बार TET पार करने की तयारी कर रहे हैं? जाहे कोई भी हो परिक्षा, UPTET, CET, REIT, MPTET, AADI, सभी राजियों की परिक्षा की सिलिबस के आधार पर हम आपके लिए लाएं हैं सारे विशियों की महत्वपूर्ण नोट्स स्टेट, NCRT और प्रिविस एर के पेपर के आधार पर डिजाइन किये गए हैं ताकि इस बार आपका सरकारी शिक्षक या शिक्षका बनने का सपना साखकार हो जाएं अब की बार टेट पार सूपर टेट, KVS और रीट मेंज एक्जाम के नोट्स भी उपलब्ध हैं ओन्लाइन क्लासेज में प्राक्टिस शीट्स, मॉडल पेपर, ओन्लाइन लाइव और रिकॉर्ड़ेट सेशन और PDF नोट्स भी अवैलेबल हैं अधिक जानकारी के लिए कॉल करें 63063-44367, 73551-79012 या 73988-83002 पर एड्रिस जॉनपुर, UP